दोस्तों मेरी और भी वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास।
दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपसे बहुत ही महत्वपूर्ण विषय में बात करने वाला हूं जो हमारे और आपके लिए जान लेना बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों कुछ मिनट का समय निकालकर इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। Namskar dosto, main mandeep sharma आपका टेक में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं china के बारे में, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि china हमारे साथ कितने तरह की वार कर रहा है, यानी जंग कर रहा है। दोस्तों जैसे कि आप जानते ही होंगे कि भारत और china के बीच जंग का माहौल बना हुआ है, जिसके चलते हमारे देश के 20 जवान भी शहीद हो चुके हैं। तो दोस्तों चीन हमारे साथ स्थलीय ही जंग नहीं बल्कि 3 तरह की और जंग कर रहा है, यानी वार कर रहा है, जिनके बारे में दोस्तों मैं आपसे थोड़ा-थोड़ा बताना चाहूँगा। दोस्तों सबसे पहली बार है biologically war, यानी दोस्तों जैसे कि आप जानते ही होंगे कि दुनिया भर के 200 देशों में कोरोना नामक वायरस ने अपना कहर मचाया हुआ है, जिसको फैलाने का मूल कारण china को बताया जा रहा है, यानी चीन को बताया जा रहा है। तो दोस्तों और भी ना जाने कितने कोरोना जैसे वायरसों पर चीन काम कर रहा है जिससे वह बायोलॉजिकल वार कर सके। दोस्तों दूसरी बार है इकोनॉमिकल वार। दोस्तों चीन हमारे साथ इकोनॉमिकल वार भी कर रहा है, यानी दोस्तों हमारी अर्थव्यवस्था पर भी भारी प्रभाव डाल रहा है। और दोस्तों इस वार में चीन का साथ वह सभी भारतीय दे रहे हैं जो चीन के प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों मेरी आपसे यही गुजारिश है कि जितना हो सके उतना आप चीन के प्रोडक्ट का इस्तेमाल ना करें, जितना हो सके आप अपने देश के प्रोडक्ट का ही इस्तेमाल करें। इससे क्या होगा दोस्तों, हमारे देश की अर्थव्यवस्था में भी सुधार आएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं तीसरी वार की। दोस्तों ये वार काफ़ी खतरनाक है, इसका नाम है cyber war. दोस्तों आज के डिजिटल समय में हर किसी के पास एक एंड्रॉयड फ़ोन यानी स्मार्टफोन मिल जाएगा, जिसमें दोस्तों वे अपना पर्सनल डाटा रखते हैं, जैसे कि दोस्तों बैंक की डिटेल, अपने फ़ोटो, अपने ज़रूरी डॉक्यूमेंट सेव करके रखते हैं, जो दोस्तों बिल्कुल भी सेफ नहीं है। क्योंकि दोस्तों भारत में ऐसे कई चाइनीज़ ऐप्स हैं जिनके ज़रिए चीन हम पर साइबर अटैक करके हमारा पर्सनल डाटा चोरी कर सकता है। जैसे कि दोस्तों हमारी बैंक डिटेल चोरी कर सकता है, हमारे पर्सनल डॉक्यूमेंट चोरी कर सकता है, हमारे फ़ोटो चोरी कर सकता है, या वे सभी चीज़ें चोरी कर सकता है जो हमने अपने मोबाइल में सेव करके रखे हुए हैं। और दोस्तों कई बार चीन के द्वारा अपने ऐप्स के जरिए पर्सनल डाटा चोरी करने के मामले सामने आ चुके हैं। दोस्तों चीन अपने ऐप्स द्वारा हम पर साइबर अटैक ही नहीं कर रहा है, बल्कि हमारी अर्थव्यवस्था पर भी काफ़ी भारी प्रभाव डाल रहा है। क्योंकि दोस्तों भारत में 40 से 50 ऐसे ऐप्स हैं जो कि टॉप 100 में आते हैं, और दोस्तों कई ऐसे ऐप्स हैं जो टॉप 10 में भी आते हैं भारत में।
जैसे कि दोस्तों TikTok, Likee app, HELO app, SHAREIt और दोस्तों UCBrowser आदि, जिसके कारण उनकी अर्थव्यवस्था को काफ़ी लाभ होता है, जिसको बढ़ावा देने में उन सभी भारतीयों का हाथ है जो चाइनीज़ ऐप्स का इस्तेमाल करते हैं और कर रहे हैं, और वे सभी चीन के cyber war का शिकार हो सकते हैं जो चीन के ऐप्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो दोस्तों आप भी चाइनीज़ ऐप्स और चाइनीज़ प्रोडक्ट का बहिष्कार करें और भारत का इसमें साथ दें। दोस्तों कुछ व्यक्ति ऐसे भी होते हैं जो अपने मोबाइल में चाइनीज़ ऐप का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन दोस्तों वे यह नहीं जानते हैं कि ये चाइनीज़ ऐप्स है या किसी और देश का ऐप है। तो दोस्तों मैंने अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कुछ चाइनीज़ ऐप्स के नाम लिखे हुए हैं और दोस्तों यदि आप सभी चाइनीज़ ऐप्स के नाम जानना चाहते हैं तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर आप क्लिक करके उन सभी चाइनीज़ ऐप्स के बारे में जान सकते हैं जो भारत में यूज़ होते हैं, जिनका भारत में इस्तेमाल होता है। तो दोस्तों यदि आप भी चाइनीज़ ऐप्स का इस्तेमाल कर रहे हैं तो दोस्तों उन सभी चाइनीज़ ऐप्स को अपने मोबाइल में से डिलीट कर दीजिए, यानी अनइंस्टॉल कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों यदि भारत और चीन के बीच जंग होती है तो सबसे पहला अटैक उनका साइबर अटैक ही होगा भारत पर। तो दोस्तों यदि आप भी चीन द्वारा साइबर अटैक का शिकार नहीं होना चाहते हैं और आपके लिए आपका पर्सनल डाटा ज़रूरी है, यानी बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो अभी अपने मोबाइल से उन सभी चाइनीज़ ऐप्स को अनइंस्टॉल कर दीजिए जो आपके मोबाइल में इंस्टॉल हैं। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं समाप्त होती है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। और दोस्तों कमेंट करके मुझे ये भी बताएं कि आप में से किस किस व्यक्ति ने अपने मोबाइल में से चाइनीज़ ऐप्स को डिलीट कर दिया है। और दोस्तों मैं इन सभी चाइनीज़ ऐप्स पर एक एक वीडियो बनाने वाला हूं, जिसमें दोस्तों मैं इन सभी चाइनीज़ ऐप्स के बारे में डिटेल से आपको बताऊंगा कि ये किस तरह से आपके पर्सनल डाटा को चोरी कर सकते हैं, किस तरह से आपको हानि पहुंचा सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए इस चैनल को लाल वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास। धन्यवाद।